तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है दीपिका कुमावत और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव और स्टेट एग्जाम्स के लिए इंग्लिश सब्जेक्ट टीच करती हूँ। दोस्तों, आज का ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है जो ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर हायर एजुकेशन के लिए English literature इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम English literature के एक लिटरेरी टर्म को एक्सप्लोर करने वाले हैं जिसका नाम है science fiction novel and new wave science fiction. तो आइए सबसे पहले हम समझेंगे कि science fiction novel यानी क्या होता है। तो science fiction novel एक टाइप ऑफ नॉवेल है जिसमें साइंस और टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और साइंस फिक्शन को जनरली एस एफ या फिर साईफाई नॉवेल भी कहा जाता है। तो science fiction novel में basically different themes and ideas explore किए जाते हैं, जैसे कि स्पेस एक्सप्लोरेशन यानी कि अंतरिक्ष के बारे में इसमें लिखा जाता है, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी यानी कि भविष्य में किस तरह की टेक्नोलॉजी आ सकती है इसके बारे में भी लिखा जाता है, और साथ ही साथ डायस्टोपियन सोसाइटीज़। डायस्टोपियन सोसाइटीज़ यानी कि जिस सोसाइटी में सारी आइडियल क्वालिटीज़ बताई जाती है और एक इमेजिनरी आइडियल सोसाइटी फॉर्म की जाती है, उससे हम कहेंगे डायस्टोपियन सोसाइटी। तो ये सब चीज़ें science fiction novel में बेसिकली यूज़ की जाती है। Science fiction novel में उन चीज़ों के बारे में बताया जाता है जो चीज़ें स्पेक्यूलेटिव होती है यानी कि पूरी तरह से काल्पनिक होती है और जो चीज़ें प्रेजेंट डे में पॉसिबल नहीं हो सकती उनके बारे में बात की जाती है। लेकिन फ्यूचर में साइंस एंड टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट होने के कारण ये सब चीज़ें पॉसिबल भी हो सकती है, ऐसा भी इस नॉवेल में दर्शाया जाता है। तो अब हम बात करेंगे features of science fiction novel की। तो हमारा सबसे पहला पॉइंट, science fiction novel में ऐसी स्पेकुलेटिव टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बात की जाती है जो कि फ्यूचर में पॉसिबल हो सकती है, जैसे कि advance spacecrafts, artificial intelligence, time travel etcetera. Then हमारा point number two, science fiction novel में जो ऑथर होते हैं वो ऐसे डिटेल वर्ल्ड और यूनिवर्स क्रिएट करते हैं जो कि हमारी दुनिया से टेक्नोलॉजी, सोसाइटी और फिजिकल लॉ के टर्म में बहुत ज़्यादा अलग होती है। Then हमारा point number three, science fiction novel में बहुत सारे कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ और थीम्स एक्सप्लोर किए जाते हैं, जैसे कि ह्यूमैनिटी यानी कि मानवता, सोसाइटी यानी कि समाज, एथिक्स यानी कि नैतिकता और impact of scientific advancements on individuals यानी कि विज्ञान की तकनीकों का किसी व्यक्ति पर होने वाला प्रभाव। तो ये सब चीज़ें जो है वो science fiction novel में एक्सप्लोर की जाती है। Then हमारा point number four, science fiction novel में इमेजिनेटिव सेटिंग्स होती है, जैसे कि डिस्टेंट गैलेक्सीज यानी कि हमारी गैलेक्सी और दुनिया से बहुत अलग दुनिया, और पोस्ट अपोकलिप्टिक अर्थ यानी कि जब पृथ्वी पर सब कुछ खत्म हो जाएगा उसके बाद अर्थ कैसी होगी। इन सब चीज़ों के बारे में भी science fiction novel में अक्सर लिखा जाता है।
Then हमारा point number five, science fiction novel का एम यह होता है कि रीडर्स के माइंड में टेक्नोलॉजी और यूनिवर्स को लेकर क्यूरियोसिटी पैदा करना। Then हमारा point number six, science fiction की जो स्टोरी होती है वो फ्यूचर में या फिर किसी डिफरेंट प्लैनेट में, स्पेस में या फिर किसी डिफरेंट यूनिवर्स में, अल्टरनेट डायमेंशन में या फिर किसी अल्टरनेट हिस्ट्री में बताई जाती है। Then इसके बाद है आज का हमारा लास्ट और seventh point, science fiction novel के जो नॉवेलिस्ट होते हैं वो अक्सर सोशल एंड कल्चरल इश्यूज़ पर कमेंट करते हैं, जैसे कि क्लास इनइक्वालिटी यानी कि जाति भेद, ग्रीड यानी कि लालच, वॉर यानी कि युद्ध, the misuse of technology यानी कि टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल या फिर गलत फ़ायदा उठाना, मिसयूज़ करना, the danger of environmental exploitation यानी कि पर्यावरण शोषण के खतरे, the ill effects of acquiring knowledge irrespective of consequences यानी कि परिणामों की परवाह किए बिना ज्ञान प्राप्त करने के दुष्परिणाम, इन सब चीज़ों के बारे में नॉवेलिस्ट अक्सर लिखते हैं। अब हम बात करेंगे examples of science fiction novel की। तो हमारा सबसे पहला एग्जाम्पल है फ्रैंकेनस्टाइन और the modern Prometheus by Mary Shelley, जो कि 1818 में लिखा गया था, जो कि first ever science fiction novel भी माना जाता है। Then इसके बाद अगला है journey to the centre of the earth by Verne, जो कि 1864 में लिखा गया था। Then next है the time machine by Wells, जो कि 1895 में लिखा गया था। Then इसके बाद है do androids dream of electric sheeps by Philip K Dick, जो कि 1968 में लिखा गया था। और लास्ट है फाउंडेशन बाय आइजैक एसिमोव, जो कि 1951 में लिखा गया था। तो ये तो हमने बात की science fiction novel के बारे में। अब बात करते हैं new wave science fiction के बारे में। तो new wave science fiction जो है वो एक लिटरेरी मूवमेंट को रेफ़र करता है, यानी साहित्यिक आंदोलन को रेफ़र करता है, जो कि 1960 से लेकर तो 1970 इन 10 सालों के बीच में हुआ था। तो new wave science fiction का ये कहना है कि हमें टेक्नोलॉजिकली फोकस नरेशन पर ध्यान न देते हुए, यानी कि science fiction novel में जो बातें की गई है उन पे हमें ज़्यादा ध्यान न देते हुए हमें ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल होने की ज़रूरत है। हमें लिटरेरी अप्रोचेस को फॉलो करना चाहिए, यानी जो चीज़ें नॉवेलिस्ट ने science fiction novel में लिखी है वो पॉसिबल करने के लिए हमें एक्सपेरिमेंटल होना पड़ेगा। New wave science fiction में बेसिकली एम्बिग्यूअस एंडिंग्स यानी कि अस्पष्ट अंत और कॉम्प्लेक्स मॉरल डिलेमास यानी कि जटिल दुविधाएँ, इन सब चीज़ों को फीचर किया जाता है। और new wave science fiction के रीडर्स को जो है वो साइंटिफिक टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होने वाली एडवांसमेंट को लेकर क्रिटिकली सोचने के लिए चैलेंज करता है। अब हम बात करेंगे examples of new wave science fiction की। तो हमारा सबसे पहला एग्जाम्पल है the drowned world by J G Ballard, जो कि लिखा गया था 1962 में। Then इसके बाद है stand on Zanzibar by John Brunner, जो कि 1968 में लिखा गया था। Then इसके बाद अगला है the female man by Joanna Russ, जो कि 1975 में लिखा गया था।
Then next है the left hand of the darkness by Ursula K Le Guin, जो कि 1969 में लिखा गया था। और लास्ट है द वर्ल्ड ऑफ टीयर्स, जो कि एक सीरीज़ है जो लिखी थी फिलिप जॉस फार्मर ने। इस सीरीज़ में टोटल फाइव नॉवेल्स है जो कि 1965 से लेकर 1993 के पीरियड में पब्लिश हुए थे। तो आई होप आज की इस वीडियो से आपको science fiction novel और new wave science fiiction क्या होता है ये ज़रूर समझ आया होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.